तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है और यहाँ पर इसको हमने दोनों तरीके से देखा। हमने इसे फिजिकली यानी कि यहाँ पर आर्डिनो बोर्ड का यूज करके भी प्रोग्राम अपलोड किया और दूसरा यहाँ पर इसे हमने ऑनलाइन भी रन करके देखा। Hello students, welcome to UPCISS O level M four R five series का लेक्चर नंबर 23 है और हमने पिछले वीडियो में एक सिंपल एलईडी ब्लिंकिंग प्रोग्राम बनाया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कनेक्शन है और ये कोड है। इसे हमने दोनों तरीके से देखा था, हमने इसे ऑनलाइन भी देखा था और फिजिकली यहाँ पर हमने इसका प्रैक्टिकल करके भी देखा था, ठीक है, जहाँ पर हमने आर्डिनो बोर्ड का यूज़ किया था। और आज हम इस वीडियो में traffic light control program बनाएंगे। Traffic light control program में बेसिकली क्या होगा कि यहाँ पर हम तीन एलईडी यूज करेंगे, एक रेड कलर की और दूसरी हमारी होगी येलो कलर की और तीसरी होगी ग्रीन कलर की, ठीक है। तो इसे हम क्या करेंगे, सबसे पहले रेड एलईडी को ऑन करेंगे, कुछ टाइम बाद येलो और कुछ टाइम बाद ग्रीन, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम का डिले दे करके यहाँ पर हम एलईडी को कंट्रोल करेंगे प्रोग्राम के जरिए। बात समझ में आ गई। यहाँ पर आप कोड देख सकते हैं, इसमें हमने जो हमारे PDF notes हैं इसमें हमने कोड भी दे दिया है और साथ ही साथ इसका जो सर्किट डायग्राम है वो भी हमने इसमें दे दिया है। ये यहाँ पर आप नीचे बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं ये सर्किट डायग्राम है, ठीक है। तो ये लगभग इसका जो कनेक्शन है या फिर इसमें जो कंपोनेंट यूज होंगे ये वही है जो एलईडी ब्लिंकिंग में यूज किए गए थे, लेकिन यहाँ पर हम तीन एलईडी और तीन रजिस्टर की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तीन एलईडी और तीन रजिस्टर, I think यहाँ पर आप समझ रहे होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए इसको समझते हैं क्या है। तो यहाँ पर हमने जो पिछले वीडियो में एलईडी ब्लिंकिंग वाला प्रोग्राम देखा था, इसमें कुछ चीज़ें और समझ लेते हैं, फिर उसके बाद ट्रैफिक लाइट पर पहुंचते हैं, ठीक है। तो इसको पहले तो थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आपको कोड जो है ये प्रॉपर दिखाई दे। ये यहाँ पर आप देख सकते हैं ये छोटा सा कोड है जहाँ पर एलईडी ब्लिंकिंग के लिए प्रोग्राम लिखा गया है। तो इसमें यहाँ पर पिन मोड टू, यानी कि आपको पता है कि हमारी जो एलईडी है वो कहाँ से कनेक्ट थी, आर्डिनो बोर्ड में पिन नंबर टू से कनेक्ट थी, ठीक है। तो हमने पिन नंबर टू को आउटपुट मोड में रखा था क्योंकि यहाँ पर हमें सिग्नल जो है वो मतलब सिग्नल आउट करना था, बात समझ में आ गई। और फिर यहाँ पर लूप के अंदर हमने क्या किया, डिजिटल राइट फंक्शन का यूज करके पिन नंबर टू को हाई कर दिया, यानी कि ऑन कर दिया वन से, और डिले देने के बाद यहाँ पर डिजिटल राइट यानी उसी फंक्शन से हमने पिन नंबर टू को ही यहाँ पर ऑफ कर दिया, जिससे क्या हुआ कि यहाँ पर ऑन हुआ, फिर यहाँ पर ऑफ हुआ और कुछ टाइम का यहाँ पर हमने डिले दिया, जिसकी वजह से ये लूप कंटिन्यूसली चलता रहा, क्योंकि आपको पता है कि ये लूप के अंदर लिखा गया है, ठीक है। यहाँ पर ये स्टेटमेंट किसके अंदर है, लूप फंक्शन के अंदर है, तो इस वजह से यहाँ पर ये बार बार रिपीट होती रहेगी। और जो सेटअप में होता है ये सिर्फ वन टाइम रिपीट होता है। अब यहाँ पर एक चीज़ थोड़ा सा समझ लेते हैं। वैसे तो आपको वेरिएबल्स के बारे में अच्छी तरीके से पता होगा कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, लोकल वेरिएबल, ग्लोबल वेरिएबल क्या होते हैं, आपने पाइथन में पढ़ रखा है। लेकिन जो लोग ये डायरेक्ट सीरीज देख रहे हैं तो यहाँ पर उन्हें भी समझने में दिक्कत ना हो, तो इसलिए थोड़ा सा वेरिएबल के बारे में देख लेते हैं। और बाकी हम सी लैंग्वेज जब पढ़ेंगे, एम्बेडेड सी, तो उसमें डिटेल में कवर करेंगे वेरिएबल्स के बारे में। अब देखिए वेरिएबल्स की हमें जरूरत क्यों पड़ती है, उसके बेनिफिट्स क्या है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं कि यहाँ पर हमने क्या किया, पिन नंबर टू को टारगेट किया है, यानी कि यहाँ पर पिन नंबर टू को हमने आउटपुट मोड में सेट किया, पिन नंबर टू को ऑन किया, पिन नंबर टू को ऑफ किया। और इसी तरह से मान लेते हैं कि यहाँ पर लूप में हमने बहुत बड़ा कोड लिखा है, ठीक है, मतलब कोई बड़ा प्रोग्राम बना रहे हैं जहाँ पर हमने बड़ा सा कोड लिखा है और हर बार हमने pin number two, pin number two, pin number two को यूज़ किया है इस तरीके से। आप समझ पा रहे हैं ना।
और फिर मान लेते हैं कि किसी भी रीजन से हमने जो फिजिकली कनेक्शन किया है वो पिन नंबर टू की बजाय हमने पिन नंबर सेवन पर कर दिया। कहाँ कर दिया? पिन नंबर सेवन पर कर दिया। बात समझ में आ गई। और हम इसे पिन नंबर सेवन पर ही रखना चाहते हैं, तो अब हमें कोड, जो कोड हमारा है इसमें चेंजेस करने पड़ेंगे। समझ पा रहे हैं ना? मतलब हमने जो कनेक्शन कर दिया वो पिन नंबर सेवन पर कर दिया और हमें पिन नंबर सेवन पर ही करना है, तो फिर हमें कोड में चेंजेस करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर फिर हमें क्या करना पड़ेगा, पिन नंबर टू को हटा के यहाँ पर सेवन करना पड़ेगा, यहाँ पर फिर से सेवन करना पड़ेगा और यहाँ पर भी सेवन करना पड़ेगा। बात समझ में आ गई। तो ये तीन जगह की। और अगर मान लेते कि ये बड़ा सा प्रोग्राम होता तो वहाँ पर तो हमें कई बार ये चेंजेस करने पड़ते। तो इसका बेसिक सोल्यूशन क्या होता है कि हम वेरिएबल्स बनाएं, ठीक है। इसके लिए हम क्या करें, वेरिएबल्स बनाएं। अब वेरिएबल्स क्या होते हैं, बेसिकली कंटेनर होते हैं जहां पर हम कोई भी वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम वेरिएबल्स बनाएंगे कैसे, तो देखिए पाइथन में जो वेरिएबल बनाने का तरीका था वो अलग था, सी लैंग्वेज में थोड़ा अलग है, ठीक है। सी लैंग्वेज में हमें सबसे पहले डेटा टाइप बताना पड़ता है, तो डेटा टाइप यानी कि इंट। अब चूंकि यहाँ पर जो हमारी वैल्यू है टू थ्री फोर या जितनी भी पिन है जीरो से लेकर के थर्टीन तक की, ये सारी पिन हमारी जो है इनका जो नंबर है ये इंटीजर है। बात समझ रहे हो ना, इंटीजर यानी कि आपको पता है इंटीजर होल नंबर होता है, वो जीरो से लेकर के पॉजिटिव नंबर जो भी होगा वो एक होल नंबर होना चाहिए, डेसिमल पॉइंट नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारे सारे क्या है, इंटीजर नंबर है, तो इसलिए यहाँ पर डेटा टाइप हम इंट लेंगे, ठीक है। और इंट और फिर यहाँ पर वेरिएबल नेम यानी क्या नाम रखना चाहते हैं वेरिएबल का। तो जैसे यहाँ पर हमने नाम रख दिया पिन, हमने सिंपली पिन रख दिया, या कुछ भी कोई भी वेरिएबल के रूल्स होते हैं कुछ जिन्हें हम आगे सी लैंग्वेज में पढ़ेंगे कि क्या क्या नाम रख सकते हैं क्या नहीं रख सकते। फिलहाल यहाँ पर हमने पिन नाम का एक वेरिएबल बना लिया, आप X Y A B C D कुछ भी बना सकते हैं, हाँ ठीक है। यहाँ पर पिन इज इक्वल टू और इसमें हमने असाइन कर दिया टू, ठीक है। और यहाँ पर लाइन चूंकि टर्मिनेट करनी है तो इसलिए यहाँ पर हमें लगाना होगा सेमी कॉलन, ठीक है। तो ये इंटीजर यानी कि हमने इंट टाइप का एक पिन नाम का वेरिएबल बना लिया। बात समझ में आ गई। अब हम क्या करेंगे कि जब हम अपना प्रोग्राम लिखेंगे फर्स्ट टाइम कभी भी, तो यहाँ पर जहाँ पर भी हमें पिन नंबर टू को मतलब लिखना है वहाँ पर हम सिंपली पिन यानी वेरिएबल नेम दे देंगे इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने पिन को कॉपी किया, यहाँ पर भी पेस्ट कर दिया और यहाँ पर भी पेस्ट कर दिया। तो अभी क्या होगा कि अब अगर मान लेते हैं, अभी देखिए यहाँ पर अगर हम स्टार्ट करते हैं तो हमारा कोड जो है ये प्रॉपर वर्क करेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एलईडी हमारी ऑन ऑफ हो रही है, क्लियर है। वापस आते हैं कोड में, तो यहाँ पर पिन नाम का हमने वेरिएबल बनाया। अब यहाँ पर मान लेते हैं कि हमें पिन नंबर सेवन या कोई भी पिन रखनी है तो हमें सिर्फ एक जगह चेंजेस करने हैं। यहाँ पर टू की बजाय यहाँ पर पिन नंबर सेवन या जो मर्जी वो असाइन कर देंगे और बाकी हर जगह पर वेरिएबल हमने यूज किया है। तो ये वेरिएबल चूंकि डायनेमिक होता है तो एक बार वैल्यू चेंज हुई तो हर जगह वैल्यू ऑटोमेटिक चेंज हो जाती है। तो I think यहाँ पर वेरिएबल का यूज क्या है ये आपको पता चल गया होगा। बात समझ में आ गई। तो आगे जो भी प्रोग्राम होंगे उसमें हम क्या करेंगे, अब आगे से वेरिएबल्स बनाएंगे, ठीक है। तो बाकी और ज़्यादा डिटेल में वेरिएबल्स के रूल क्या है, लोकल ग्लोबल क्या है, वेरिएबल ग्लोबल क्या है, उसके बारे में आगे हम सी लैंग्वेज में समझेंगे। अभी आप इतना समझ लें कि जो हम वेरिएबल बनाएंगे वो ना तो सेटअप फंक्शन के अंदर बनाएंगे ना ही लूप फंक्शन के अंदर, क्योंकि फंक्शन के अंदर जो वेरिएबल बनते हैं, ठीक है, यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट लिखी है या फिर ये जो स्टेटमेंट लिखी है ये फंक्शन के अंदर है, और ये जो इंट टाइप का हमने वेरिएबल बनाया है ये किसी फंक्शन के अंदर नहीं है, ये ग्लोबली हमने बनाया है, ठीक है। ये जो एरिया होता है बाहर का ये ग्लोबल होता है और जो सेटअप फंक्शन या कोई भी फंक्शन हो या लो फंक्शन हो या कोई भी फंक्शन, अगर फंक्शन के अंदर कोई वेरिएबल बनता है तो उसका जो स्कोप होता है वो लोकल होता है, मतलब उस वेरिएबल का यूज आप पर्टिकुलर उसी ब्लॉक में कर सकते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल के लिए मान लेते हैं कि हमने सेटअप फंक्शन में यहाँ पर इंट टाइप का एक वेरिएबल बना दिया, तो इस कंडीशन में इस वाले वेरिएबल को हम सिर्फ सेटअप फंक्शन में ही यूज कर सकते हैं, लूप में यूज नहीं कर सकते। जबकि हमें इस पिन नाम के वेरिएबल को सेटअप में भी यूज करना है और लूप में भी यूज करना है, तो इस वजह से इसे हमें ग्लोबली यानी बाहर बनाना पड़ेगा। क्लियर है? तो आई थिंक यहाँ पर आप इतना समझ गए होंगे। चलिए तो अब यहाँ पर हम बढ़ते हैं ट्रैफिक लाइट प्रोग्राम की तरफ, यानी कि हमें क्या करना है, ट्रैफिक लाइट का प्रोग्राम बनाना है, ठीक है। तो ट्रैफिक लाइट प्रोग्राम बनाने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें ज़रूरत होगी तीन रजिस्टर की और तीन एलईडी की। तो यहाँ पर एक रजिस्टर और एक एलईडी हमारे पास पहले से है, तो एक और एलईडी ले लेते हैं और एक और एलईडी ले ली। हम चाहते तो इसको कॉपी पेस्ट भी कर सकते थे, ठीक है। जैसे ये रजिस्टर है, इसकी रजिस्टर की जो रजिस्टेंस है ऑलरेडी आपको पता है कितनी है, यहाँ पर आप देखेंगे थ्री हंड्रेड ओम है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, इसी को कर लेते हैं कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर हमने इसको पेस्ट कर लिया, तो ये अभी दो है, एक और पेस्ट, तो यहाँ पर देखिए तीन हो गए। क्लियर है? तो ये तीन रजिस्टर हो गए और तीन एलईडी हमारे पास हो गई, एक रेड कलर की एलईडी हो गई। सिंपली यहाँ पर इसे हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसका कलर चेंज कर देंगे, जैसे येलो कर दिया और यहाँ से इसका कर दिया ग्रीन कलर, ठीक है। तो ये ग्रीन कहाँ गया, ये रहा फर्स्ट नंबर पर, ठीक है। तो ये हमारी तीन एलईडी हो गई। यहाँ पर आप जैसे आपको पता है कि एलईडी में एक क्या है आपका, ये एनोड है, ये कैथोड है, और यहाँ पर ये इस साइड में कैथोड है, तो इसको हम जो है फ्लिप कर लेते हैं यहाँ से, ठीक है। तो यहाँ से इसको हमने कर लिया फ्लिप। तो अभी यहाँ पर एनोड, एनोड और एनोड एक साइड में आ गया, कैथोड एक साइड में आ गया। क्लियर है? तो यहाँ पर तीनों को हमने फ्लिप कर दिया। अब यहाँ पर नंबर एक पे रेड हो जाएगी, फिर नंबर टू पे हो जाएगी येलो और नंबर थ्री पे हो जाएगी ग्रीन, ठीक है। तो अब यहाँ पर इन तीनों का जो कैथोड है वो यहाँ पर हमने कॉमन कर दिया, और आपको पता है कि कैथोड में यहाँ पर क्या जाएगा, जीएनडी यानी कि ग्राउंड। तो यहाँ से हमने लिया और एक ग्राउंड दे दिया यहाँ पर, ठीक है। इस वायर का कलर जो है हम ब्लैक कर देते हैं। तो यहाँ पर एलईडी को ग्राउंड मिल गया। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, एक एक रजिस्टर सब में लगा देना है। तो ये रजिस्टर हमने लगा दिया, ठीक है, तीनों में रजिस्टर लग गया। और यहाँ पर रेड एलईडी को हम कनेक्ट कर देते हैं पिन नंबर टू के साथ, ठीक है। रेड एलईडी को पिन नंबर टू के साथ, चाहे तो यहाँ पर हम कलर भी चेंज कर सकते हैं। और येलो वाली एलईडी को कनेक्ट कर देते हैं पिन नंबर थ्री के साथ, ठीक है। यहाँ पर इसका भी कलर चेंज कर देते हैं येलो। और ग्रीन वाले को कनेक्ट करते हैं पिन नंबर फोर के साथ, ठीक है, और इसका कलर चेंज। आई थिंक यहाँ पर आप समझ गए होंगे, सिंपल से कनेक्शन है, यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे। रेड वाली एलईडी को हमने पिन नंबर टू से कनेक्ट किया है और येलो वाली को पिन नंबर थ्री से और ग्रीन वाली को येलो और ग्रीन वाली को पिन नंबर फोर से कनेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा कनेक्शन हो गया और ग्राउंड यहाँ पर हमने सबका कॉमन कर दिया ब्रेडबोर्ड की मदद से, ठीक है। चलिए तो अब यहाँ पर हमें क्या करना है, सिंपली कोड लिखना है। तो यहाँ पर चलिए कोड लिखते हैं। तो सबसे पहले जैसा कि हमने बताया इसमें वेरिएबल बना लेते हैं, ठीक है। तो इसमें वेरिएबल बनाते हैं। तो यहाँ पर इसको हटाते हैं और पहला वेरिएबल हमारा क्या होगा, हम चाहें तो रेड यानी कलर के नेम से भी बना सकते हैं। तो red is equal to red वाली एलईडी कौन से पिन नंबर पर है, पिन नंबर टू पर है, ठीक है। तो ये एक वेरिएबल बन गया इंट। दूसरा यहाँ पर वेरिएबल हमारा येलो ले लेते हैं, तो वाई ई इसका नाम रख लेते हैं और यहाँ पर ये कौन सी पिन पर है, ये है हमारी पिन नंबर थ्री पर है, ठीक है, पिन नंबर थ्री। और यहाँ पर इंट और यहाँ पर एक हमारी कौन सी है, ग्रीन, तो जी आर ई रख लेते हैं इज इक्वल टू, और ये हमारा कहाँ है, ये हमारा है पिन नंबर फोर पर, ठीक है। तो इसमें कोई कन्फ्यूजन, कोई कन्फ्यूजन नहीं, ध्यान रखना है। यहाँ पर देखिए कोडिंग करते समय आपको सेमी कॉलन लगाना है और जितने भी सिंटैक्स, मतलब इसमें कोई सिंटैक्स एरर नहीं होनी चाहिए। यहाँ पर सभी स्मॉल लेटर है तो जब भी इनका यूज करेंगे तो आगे स्मॉल लेटर ही होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सिंपली तीन वेरिएबल बना लिए, रेड, येलो एंड ग्रीन। अब हमें क्या करना है, इन तीनों को आउटपुट मोड में सेट करना है। जैसे हमने पिछले प्रोग्राम में क्या किया था, हमने सिर्फ एक ही पिन को ऑन ऑफ किया था तो एक बार हमें पिन मोड फंक्शन यूज करना पड़ा था, लेकिन अब की बार क्या करना है कि यहाँ पर हमें तीन बार, मतलब तीन अलग अलग फंक्शन यूज करने हैं। तो पहले हमने क्या किया, यहाँ पर पिन मोड रेड वाला जो वेरिएबल है, यानी कि जो रेड वाली एलईडी है, अब यहाँ पर आपको ये तो समझ में आ ही गया कि रेड जब हम बोले तो इसका मतलब पिन नंबर टू, येलो यानी पिन नंबर थ्री, ग्रीन यानी पिन नंबर फोर, ठीक है। तो रेड वाले को हमने क्या किया, आउटपुट मोड में सेट कर दिया। इसी लाइन को यहाँ पर हम कॉपी करते हैं और यहाँ पर सिंपली पेस्ट और पेस्ट तीन बार, और यहाँ पर नेम चेंज कर देंगे, यहाँ पर कर दिया हमने येलो, ठीक है, और ये हमारी हो गई ग्रीन। बात समझ में आ रही है ना, ठीक है। तो रेड, येलो एंड ग्रीन। अब यहाँ पर पिन मोड फंक्शन में एम जो है ये कैपिटल है और हमने तो कॉपी पेस्ट किया है, लेकिन आप इसको कॉपी पेस्ट मत करें बल्कि टाइप करें, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपकी प्रैक्टिस अच्छी रहेगी, आपको मीनिंग्स वगैरह जो है इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होगी और आउटपुट जो है ये आपका पूरा कैपिटल रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने वेरिएबल बनाया और तीनों पिन को हमने आउटपुट मोड में सेट कर दिया सेटअप फंक्शन में। अब चलते हैं लूप में, और लूप में यहाँ पर देखिए हमें क्या करना है। सबसे पहले मान लेते हैं कि हमें रेड एलईडी को ऑन करना है, तो डिजिटल राइट यहाँ पर फंक्शन ऑलरेडी लगा है, पिन की जगह पर यहाँ पर हम कर देंगे रेड, रेड एलईडी को यहाँ पर हमने जो है ऑन कर दिया। ऑन यानी कि वन, वन से क्या हो गया हाई, यानी कि ऑन हो गई, और रेड एलईडी ऑन हो गई। अब फिर रेड एलईडी को हम कितने टाइम तक ऑन रखना चाहते हैं, ठीक है। तो अब देखिए अगर हम बात करें ट्रैफिक लाइट की, तो ट्रैफिक लाइट में तो लगभग जो मान के चलिए कि दो से तीन मिनट या जिस हिसाब से ट्रैफिक होती है उस हिसाब से उसको कंट्रोल किया जाता है। लेकिन यहाँ पर अभी हम प्रोग्राम बना रहे हैं तो दो से तीन मिनट का अगर टाइम सेट कर देंगे तो फिर हमें उतना वेट करना पड़ेगा, तो वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो इसलिए उसको हम सेकंड में लेकर के चलते हैं। जैसे मान लेते हैं कि रेड एलईडी को हम पाँच सेकंड तक जो है ऑन रखना चाहते हैं, ठीक है। रेड एलईडी को कितने सेकंड तक, पाँच सेकंड तक ऑन रखना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम पाँच सेकंड का मतलब पाँच हज़ार मिली सेकंड, बात समझ में आ गई ना। तो रेड एलईडी को ऑन किया और यहाँ पर हमने फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड यानी कि पाँच सेकंड तक हमने डिले दे दिया, जिससे क्या होगा रेड एलईडी ऑन रहेगी और यहीं पर प्रोग्राम रुका रहेगा, तब तक आगे ये एग्जीक्यूट नहीं होगा। और फिर जैसे ही रेड एलईडी मतलब पाँच सेकंड इसको हो जाए तो हमारी येलो वाली जो एलईडी है वो ऑन हो जानी चाहिए। तो यहाँ पर वाई ई यानी कि येलो वाली एलईडी हमने ऑन कर दी। कैसे, यहाँ पर वाई ई नाम के वेरिएबल में येलो वाली एलईडी है, इसको भी हमने ऑन कर दिया वन, सिंपल, ठीक है। तो अभी क्या होगा, येलो वाली एलईडी जो है ये भी ऑन हो जाएगी। और येलो वाली एलईडी को कितनी देर ऑन रखना चाहते हैं, तो मान लेते हैं दो सेकंड, कितना, दो सेकेंड, ठीक है। तो यहाँ पर दो सेकेंड, तो उसके लिए 2000 मिली सेकेंड। अभी यहाँ पर एक चीज़ आप समझिए, यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि देखिए हमने रेड एलईडी को ऑन किया और यहाँ पर हमने 5000 मिली सेकेंड यानी कि 5 सेकेंड का डिले दिया, तो रेड एलईडी ऑन होगी और 5 सेकेंड तक ऑन भी रहेगी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि वो 5 सेकेंड बाद ऑफ हो जाएगी, क्योंकि ऑफ करने के लिए तो हमने यहाँ पर फंक्शन लिखा ही नहीं। यहाँ पर क्या हमने कभी रेड एलईडी को अभी इसमें ऑफ किया? नहीं किया। तो यहाँ पर देखिए रेड एलईडी 5 सेकेंड तक सिंगल ऑन रहेगी और फिर जब येलो वाली ऑन होगी तो रेड जो है ये ऑलरेडी ऑन होगी, ठीक है। यहाँ पर इस चीज़ को आप समझिए, कोड को पूरा एग्जीक्यूट करना सीखिए। तो यहाँ पर क्या होगा, येलो वाली तो ऑन होगी ही होगी, लेकिन रेड वाली ऑलरेडी ऑन होगी। तो यहाँ पर क्या होगा, दो सेकंड तक, ठीक है, दो सेकंड तक रेड वाली ऑन रहेगी और प्लस येलो वाली ऑन रहेगी, दोनों ऑन रहेंगी। तो हम ऐसा ही चाहते हैं, ठीक है, हम ऐसा ही चाहते हैं। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर जब ये येलो वाली दो सेकंड तक ऑन रहे, फिर उसके बाद रेड और येलो दोनों को ऑफ कर देना है, ठीक है, दोनों को क्या कर देना है, ऑफ। तो यहाँ पर डिजिटल राइट फंक्शन फिर से यूज करेंगे, डिजिटल राइट, और यहाँ पर पैरेंथेसिस ओपन करना है और यहाँ पर हम क्या करते हैं, रेड वाली एलईडी को सिंपली ऑफ कर देते हैं। यहाँ पर रेड कॉमा जीरो यानी कि ये ऑफ हो गई और यहाँ पर ये सेमी कॉलन लगाना बिल्कुल मत भूलिए, ठीक है। तो हमने रेड वाली को ऑफ कर दिया और इसी तरह से हम येलो वाली को भी तुरंत ऑफ कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने येलो वाली को भी ऑफ कर दिया, ठीक है, वाई ई। तो अभी क्या होगा कि रेड भी ऑफ हो जाएगी और येलो वाली भी ऑफ हो जाएगी, बात समझ में आ गई। और जैसे ही रेड और येलो दोनों ऑफ होंगी, तुरंत यहाँ पर हम अगला फंक्शन लगाएंगे डिजिटल राइट फिर से एक बार, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, ग्रीन वाली जो हमारी ग्रीन वाली एलईडी है कॉमा, इसको ऑन कर देंगे, वन यानी कि ऑन हो गई, बात समझ में आ गई। तो अभी क्या होगा, रेड और येलो पहले ये ऑन रहेंगी जो हमने डिले दिया है उतने टाइम तक, फिर यहाँ पर रेड येलो दोनों ऑफ हो जाएंगे और ग्रीन जो है ये हमारी ऑन हो जाएगी। और ये जो ग्रीन है ये कितनी देर तक ऑन रखना चाहते हैं, मान लेते हैं कि ग्रीन जो है वो हम पाँच सेकेंड तक जो है इसे ऑन रखना चाहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर पाँच सेकेंड के लिए यहाँ पर फाइव थाउजेंड मिली सेकेंड, तो ये हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है। अभी क्या होगा कि ग्रीन वाली जो एलईडी है ये पाँच सेकंड तक ऑन रहेगी और ऑन होने के बाद यहाँ पर हमें फिर से इसे ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना। जैसे मान लेते हैं कि आप सोचे कि अभी तो यहाँ पर हमारा प्रोग्राम खत्म हो गया, मतलब ग्रीन वाली को ऑन किया, पाँच सेकंड तक ऑन रहा, फिर प्रोग्राम घूमेगा। तो प्रोग्राम अगर घूमेगा तो ग्रीन वाली जो एलईडी है ये तो ऑन ही रह जाएगी ना फिर। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब प्रोग्राम रिपीट होगा दोबारा से तो रेड वाली ऑन होगी लेकिन ग्रीन वाली ऑलरेडी ऑन रहेगी, ठीक है। तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना है। प्रोग्राम यहाँ से क्या होगा, जब प्रोग्राम पूरा ऊपर से नीचे तक एग्जीक्यूट हो जाएगा तो नीचे से फिर ऊपर जाएगा, लेकिन नीचे यहाँ पर अगर ग्रीन वाली को हमने ऑन ही छोड़ दिया तो ग्रीन हमेशा ऑन रहेगी, ठीक है। तो इस वजह से क्या करना है कि ग्रीन जो है यहाँ पर हमने ऑन की थी, पाँच सेकंड का डिले दिया और फिर यहाँ पर हमें ग्रीन को फिर से एक बार ऑफ कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे हमने ऑफ कर दिया। अभी यहाँ पर ही हमारा जो कोड है ये प्रॉपर ओके है। क्या होगा, देखिए रेड ऑन होगी पाँच सेकेंड डिले, फिर येलो ऑन होगी और फिर ये दो सेकेंड डिले, और यहाँ पर सात रेड वाली जो एलईडी है ये सात सेकंड तक ऑन रहेगी, फिर रेड और येलो दोनों ऑफ हो जाएंगी और ग्रीन वाली ऑन होगी जो कि पाँच सेकंड तक ऑन रहेगी और फिर ग्रीन वाली भी ऑफ हो जाएगी। और जैसे ही ग्रीन वाली ऑफ होगी लूप हमारा तुरंत रिपीट होगा और तुरंत रेड वाली ऑन हो जाएगी, यानी कि फिर से वही चीज़ रिपीट हो जाएगी। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से सिंपल सा कोड है, यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। अभी देखिए यहाँ पर हम आपको बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें बता रहे हैं ताकि यहाँ पर अगर ये चीज़ें आपको समझ में आ गई तो आगे फिर जो है आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो इसको वापस से जो माइनस करते हैं और यहाँ पर हम प्रोग्राम को रन करते हैं, ठीक है। तो सीधे यहाँ पर स्टार्ट सिमुलेशन, तो यहाँ पर जैसे हम स्टार्ट करेंगे तो देखिए यहाँ पर रेड एलईडी जो है ये हमारी अभी ऑन है और रेड ऑन होने के साथ साथ में जैसे ही पाँच सेकेंड होते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे येलो वाली एलईडी भी ऑन हुई थी दो सेकेंड के लिए और फिर दोनों ऑफ हो गई और ग्रीन ऑन हो गई, ठीक है। और ग्रीन जो है ये पाँच सेकंड तक ऑन रही, फिर ऑफ हो गई और फिर रेड यहाँ पर ऑन हो गई। तो इसकी जो टाइमिंग है वो आपको जैसा कि पता है, हमने बताया, यहाँ पर आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। आप अपना जब बनाएं तो इसमें पाँच सेकंड या सॉरी पाँच मिनट या दो मिनट का टाइमिंग जो रखना चाहें रख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर हम traffic light control program जो है वो हम बना सकते हैं। ये एक बेसिक सा प्रोग्राम है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर ऑनलाइन किस तरीके से कनेक्शन करना है, कैसे क्या करना है, ये आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं यहाँ पर हम इसको प्रैक्टिकल करते हैं, आर्डिनो बोर्ड में इस प्रोग्राम को अपलोड करते हैं, ठीक है। तो आपको जैसा कि पता है कि हमारा जो कोड है ये प्रॉपर यही काम करेगा, तो इसी को हम यहाँ पर कर लेते हैं कॉपी और जो हमारे कनेक्शन होंगे वो बिल्कुल ऐसे ही होंगे, ठीक है। इसी तरीके से भी कनेक्शन करके आपको हम दिखाते हैं। तो यहाँ पर इस कोड को हमने कर लिया कॉपी और ओपन करते हैं अपना Arduino IDE software और यहाँ पर इस कोड को कर लेते हैं पेस्ट। कोड को जो है हम अच्छे तरीके से समझ चुके हैं तो उसे हमें बार बार समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमारा सॉफ्टवेयर जो है ये ओपन हो रहा है। जैसा कि आपको पता है कि जब हम सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं तो यहाँ पर सेटअप और लूप ये दो चीज़ें पहले से लिख के आती है, इसे हम डिलीट करते हैं और यहाँ पर जो हमने कॉपी किया था कोड उसे पेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो ये हमारा प्रॉपर कोड है और अब इसको करते हैं मिनिमाइज और यहाँ पर हम अपना आर्डिनो बोर्ड जो है वो कंप्यूटर के साथ यानी कि डेस्कटॉप या लैपटॉप के साथ कनेक्ट करेंगे और इस कोड को अपलोड करेंगे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हम अपना आर्डिनो बोर्ड जो है वो लैपटॉप के साथ कनेक्ट करते हैं। चलिए तो अब यहाँ पर हम कनेक्शन करते हैं और यहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ेगी तीन एलईडी और तीन यहाँ पर रजिस्टर जो कि 200 से 300 ओम के बीच के होने चाहिए। हमारे जो रजिस्टर हैं ये 220 ओम के हैं और यहाँ पर हमारे पास येलो कलर की एलईडी नहीं है, उसकी जगह पर यहाँ पर हम ब्लू कलर की एलईडी यूज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसा कि आपको पता है, हमने पिछले वीडियो में बताया था कि जो हमारी एलईडी है इसमें जिसकी जो छोटी वाली लेग होती है ये हमारी क्या होती है, ये हमारी होती है कैथोड यानी कि नेगेटिव, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको कॉमन कर देते हैं ब्रेडबोर्ड में। यहाँ पर ये हमने लगाया पहले रेड और फिर उसके बाद येलो की जगह पर यहाँ पर हम यूज करेंगे यहाँ पर ब्लू एलईडी का, और इसका जो छोटा वाला लेग है यानी कि ये वाला कैथोड, तो इसको यहाँ पर इस तरीके से कनेक्ट किया और यहाँ पर ग्रीन एलईडी, ठीक है। तो ये यहाँ पर हमने तीनों एलईडी कनेक्ट कर दी। अब यहाँ पर हमें रजिस्टर कनेक्ट करने हैं, तो रजिस्टर जिस तरीके से हमने पिछले वीडियो में कनेक्ट किया था बिल्कुल वैसे ही कनेक्ट करेंगे। यहाँ पर ये एक रजिस्टर हमने रेड एलईडी के लिए लगा दिया चलिए, तो यहाँ पर ये कनेक्शन हमने कर लिए। अब यहाँ पर हम जंपर वायर लेंगे और इसे कनेक्ट करेंगे आर्डिनो बोर्ड से, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम इसे ग्राउंड यानी कि कॉमन दे देते हैं। तो ये यहाँ पर हमने लिया जीएनडी से, ठीक है। यहाँ पर ये जीएनडी पिन में कनेक्ट होगा। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये ग्राउंड से कनेक्ट है और यहाँ पर ग्राउंड हमने कर दिया कॉमन, ठीक है। ये यहाँ पर इस लाइन में दे दिया तो ये हमारा ग्राउंड हो गया। और बाकी यहाँ पर तीन वायर, तो यहाँ पर रेड एलईडी के लिए रेड वायर जो कि हमारा कनेक्ट होगा पिन नंबर टू से, यहाँ पर आप देख सकते हैं जीरो वन टू, यहाँ पर ये हमारा पिन नंबर टू। और यहाँ पर येलो वाला जो वायर है ये हम कनेक्ट करते हैं पिन नंबर थ्री से, और जो ग्रीन वायर है ये हमारा हो गया पिन नंबर फोर से, ठीक है। अब यहाँ पर इन तीनों वायर को हम कनेक्ट कर देते हैं। तो इसको इस तरीके से थोड़ा सा घुमा लेते हैं ऐसे। तो यहाँ पर पिन नंबर टू को हम कनेक्ट करेंगे रेड वायर से, ठीक है। अब जैसा कि आपको पता है कि रेड वाला वायर जो हमारा है ये कहाँ है, पिन नंबर टू पर है, ठीक है। तो ये रेड वाली एलईडी हमारी कनेक्ट हुई पिन नंबर टू से। और इसी तरह से यहाँ पर येलो वायर, तो ये हमारा कनेक्ट हो गया ब्लू एलईडी के साथ पिन नंबर थ्री, और ये हमारा कनेक्ट हो गया पिन नंबर फोर। क्लियर है? तो आई थिंक यहाँ पर आप समझ गए होंगे। तो चलिए अब यहाँ पर जो है हम प्रोग्राम इसमें अपलोड करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही हमने आर्डिनो बोर्ड को पावर दी, यहाँ पर हमारा जो एलईडी है पिन नंबर टू पर जो कनेक्ट है ये ऑन ऑफ हो रहा है, क्योंकि इसमें जो हमारा प्रीवियस प्रोग्राम है जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा था वही प्रोग्राम इसमें अपलोड है, ठीक है, जिसकी वजह से ये 300 मिली सेकेंड के बाद में ये ऑन ऑफ ऑन ऑफ हो रही है। तो अभी यहाँ पर हम क्या करते हैं, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। सबसे पहले तो यहाँ पर हम कोड को वेरीफाई करते हैं। अभी यहाँ पर देखिए वेरीफाई नहीं हो रहा है क्योंकि हमने इसमें कनेक्शन नहीं बताया। तो यहाँ से हम कनेक्ट करते हैं आर्डिनो यूनो कॉम फाइव है, ठीक है, या फिर हम टूल्स में जा करके यहाँ से भी बोर्ड और यहाँ से भी आर्डिनो यूनो बोर्ड सेलेक्ट कर सकते हैं, और फिर यहाँ पर पोर्ट पोर्ट यहाँ पर हमारा फाइव है, ठीक है। तो अभी ये कनेक्शन हो गया है। अब यहाँ पर इसको फिर से एक बार वेरीफाई करते हैं। तो देखिए यहाँ पर डन कंपाइलिंग यानी कि वेरीफाई हो गया है। और अब सिंपली यहाँ पर इसे हम अपलोड करेंगे। तो जैसे ही हम कोड अपलोड करेंगे हमारा ये जो नया वाला कोड है यानी traffic light control program, ये प्रॉपर वर्क करना स्टार्ट कर देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी रेड एलईडी ऑन है और फिर येलो की जगह पर यहाँ पर ब्लू ऑन की और फिर यहाँ पर ये ग्रीन वाली ऑन है, ठीक है। पाँच सेकंड के बाद में फिर यहाँ पर हमारी रेड एलईडी ऑन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है। और यहाँ पर इसको हमने दोनों तरीके से देखा, हमने इसे फिजिकली यानी कि यहाँ पर आर्डिनो बोर्ड का यूज करके भी प्रोग्राम अपलोड किया और दूसरा यहाँ पर इसे हमने ऑनलाइन भी रन करके देखा और इसका जो कोड है ये हमने प्रॉपर समझ लिया है। तो आई थिंक यहाँ पर आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.